FindtheClosestPalindrome. इस प्रॉब्लम में हमें एक स्ट्रिंग दिया हुआ है जो कि एक इंटीजर को रिप्रेजेंट कर रहा है। हमें रिटर्न क्या करना है, क्लोजेस्ट इंटीजर जो कि एक Palindrome हो। अगर जो हमें इंटीजर दिया है वो अगर Palindrome है तो हमें उसको कंसीडर नहीं करना, उसके नियरेस्ट इंटीजर जो कि Palindrome हो। जैसे हमें स्ट्रिंग दिया है 1 2 3, अगर इसके नियरेस्ट Palindrome की बात करूं तो इसके लेफ्ट साइड में कौन सा है, 1 2 1 है, और राइट साइड में कौन सा है, 1 3 1 है। नियरेस्ट कैसे पता चलेगा, इनका एब्सोल्यूट डिफरेंस लूंगा, इसका आएगा 8, इसका आएगा 2, यानी कि ये वाला इंटीजर मेरा ज्यादा नियरेस्ट है, तो मुझे ये 1 2 1 ये रिटर्न करना है। तो हमारा नियरेस्ट इंटीजर लेफ्ट साइड में भी हो सकता है, इसके राइट साइड में भी हो सकता है। जिनका भी एब्सोल्यूट डिफरेंस मिनिमम हो हमें वो वाला इंटीजर रिटर्न करना है। जैसे यहाँ पर 1 है, 1 का हमारा 0, ये भी Palindrome है, 2 भी हमारा Palindrome है। अब दोनों ही हमारे 1 के डिस्टेंस पर है, तो इस केस में हमें क्या करना है, जो छोटा हो, 0 2 में कौन सा छोटा है, 0, तो हमें छोटे वाला रिटर्न करना है। If there is a tie return the smaller one. इस प्रॉब्लम में हमारे कॉन्स्टेंट्स क्या दिए हैं कि हमारे स्ट्रिंग की लेंथ मैक्सिमम 18 हो सकती है। ये काफी इंपॉर्टेंट है। 18 का मतलब है कि जो भी स्ट्रिंग बनेगा हम उसको एक इंटीजर में रिप्रेजेंट कर सकते हैं लॉन्ग लॉन्ग लेकर। नाउ हमारे स्ट्रिंग की लेंथ 18 भी हुई है, इसका मीनिंग क्या है कि हमारा लार्जेस्ट नंबर टेन पावर 18 हो सकता है, तो हमारी रेंज 0 टू टेन पावर 18 इतनी हो सकती है। और हमें नंबर 1 2 3 दिया है जिसके नियरेस्ट हमें फाइंड आउट करना है, इसका नियरेस्ट Palindrome हमें फाइंड आउट करना है। वो हमारे लेफ्ट साइड में भी हो सकता है, राइट साइड में भी हो सकता है। हमें लेफ्ट साइड का Palindrome फाइंड आउट करना है तो हम क्या करेंगे, हम 1 2 2 इससे एक जस्ट पहले से शुरू करेंगे, देखेंगे ये Palindrome है या नहीं है, नहीं है तो 1 2 1, जो भी नियरेस्ट हमें Palindrome मिल जाएगा उसको स्टोर कर लेंगे। सिमिलरली इसके राइट साइड में देखेंगे 1 2 4 5 6 7 8 9 1 3 0 1 3 1, पहला Palindrome हमें 1 3 1 मिलेगा, इसको हम स्टोर कर लेंगे। हम इन दोनों का डिफरेंस ले लेंगे, 8 आया, इसका डिफरेंस ले लेंगे, 2 आया, जो छोटा आया वो हम रिटर्न कर देंगे, तो हम 1 2 1 रिटर्न कर देंगे। पर अगर हम 1 बाय 1 चेक करेंगे तो हमारी रेंज टेन पावर एटीन यहाँ तक जा रही है, तो हमें काफी टाइम लग जाएगा, हमें टेन पावर एटीन इतना टाइम लग सकता है, तो लीनियर सर्च तो पॉसिबल नहीं है। सेकंड हमारे पास क्या ऑप्शन होता है, हमारी लोअर रेंज है, हायर रेंज है। जैसे मुझे लेफ्ट साइड का निकालना है तो मेरी लोअर हाई रेंज फिक्स है, मैं इस पर binarysearch लगा दूं, मैं प्रीवियस वाले के लिए binarysearch लगा दूं। सिमिलरली मेरी राइट साइड के लिए 1 2 4 से टेन पावर एटीन मेरी लो रेंज और हाई रेंज फिक्स है, तो मैं इस पर binarysearch लगा दूं। उससे मेरा क्या होगा, मेरी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लॉग में चली जाएगी, लॉग ऑफ टेन पावर एटीन जो कि अप्रोक्स अप्रोक्स 60 होता है, तो ये मेरा एक्सेप्टेबल होगा। अब मैं इस पर binarysearch लगाऊं कैसे, जैसे मान लो मैं इनका मिड निकालने जाऊं, ये तो कोई भी नंबर आ सकता है, वो Palindrome हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। तो मैं इस पर binarysearch लगाऊं कैसे, एक बार हम उसको देखते हैं। सबसे पहले हम लेफ्ट साइड वाला पार्ट, हमें वन टू थ्री दिया था तो हम zero to one two two ये रेंज हो जाएगी। इसमें हमारा मिड क्या आएगा, सिक्सटी सिक्स आएगा, ये एक Palindrome है, तो हम आंसर में सिक्सटी सिक्स को स्टोर कर लेंगे। अब हमें इसके नियरेस्ट चाहिए था, यानी कि ये तो हमें एक मिल गया, अब हमें इस रेंज में एक Palindrome फाइंड आउट करने की कोशिश करनी है। तो हमारी लेफ्ट रेंज को हम सिक्सटी सेवन कर देंगे, फिर सिक्सटी सेवन और वन ट्वेंटी टू इसका मिड फाइंड आउट करेंगे, कितना आएगा, नाइन्टी नाइन आएगा, वो भी एक Palindrome है, तो हम आंसर में नाइन्टी नाइन अपडेट कर देंगे। फिर हमारी हंड्रेड, लेफ्ट रेंज हंड्रेड कर देंगे, क्योंकि हमें इसके नियरेस्ट चाहिए, तो हम इससे और बड़ा Palindrome फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। हंड्रेड प्लस वन ट्वेंटी टू, इसका मिड क्या आएगा, वन वन आएगा, ये भी हमारा Palindrome है, तो ये हम आंसर में स्टोर कर लेंगे। अब हमारी रेंज वन वन टू ये हो जाएगी, इन दोनों का मिड कितना आएगा, वन वन सेवन आएगा। अब ये हमारा Palindrome नहीं है, इस केस में हम क्या करें, Palindrome की एक प्रॉपर्टी ऑब्जर्व करो, जैसे आपका वन टू वन ये एक Palindrome होता है, इसमें आपका फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ मिरर होता है। जैसे ये मेरा वन टू है तो यहाँ पर मेरा सेकंड हाफ क्या है, टू वन है। अब मैं फोर डिजिट का लूँ, one two two one, first half और सेकंड हाफ ये मेरा मिरर होगा। तो अगर मुझे Palindrome फाइंड आउट करना है तो मुझे केवल फर्स्ट हाफ की जरूरत है, सेकंड हाफ तो मेरा सेम ही होगा। तो जब हमारा ये वन वन सेवन कोई भी ऐसा नंबर आया जो कि हमारा Palindrome नहीं है, तो हम इसको Palindrome बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे, हम फर्स्ट हाफ को, इस वन वन को सेकंड हाफ पर मिरर कर देंगे, वन वन वन, हमारा नंबर क्या बन जाएगा, वन वन वन। और हम इसको कंपेयर करेंगे कि क्या ये जो नंबर बना है ये हमारी विद इन रेंज है, हमारी रेंज कहाँ तक थी, वन टू टू तक थी, अगर इससे छोटा है तो ये हमारा एक वैलिड Palindrome है और हम आंसर को इससे अपडेट कर देंगे। तो हमारा वन वन सेवन के लिए हमने क्या किया, पहले हमने इसको Palindrome बनाया। कैसे बनाया, जो हमारा इसका फर्स्ट हाफ था इसको सेकंड हाफ पर मिरर कर दिया, फिर वो हमारा एक Palindrome बन जाएगा। अब हमें बस ये चेक करना है कि क्या वो हमारी वैलिड रेंज में है, जो हमारी रेंज थी उससे अगर छोटा है तो हम अपने आंसर को उससे अपडेट कर देंगे। आंसर में हमेशा हमारा क्या रहेगा, जो भी लार्जेस्ट अभी तक हमें Palindrome मिला है। अब हमने वन वन सेवन इसके लिए चेक कर लिया, अब हमारा क्या होगा, वन वन एट, हमारी लेफ्ट रेंज ये हो जाएगी, हमें अभी भी नियरेस्ट फाइंड आउट करना है, तो इनका मिड कितना आएगा, वन टू जीरो आएगा। अब अगेन वन टू जीरो ये भी Palindrome नहीं है, तो हम फर्स्ट हाफ को कॉपी कर देंगे, हमारा अब क्या बनेगा, वन टू वन, ये Palindrome बनेगा, तो अपने आंसर को वन टू वन इससे अपडेट कर देंगे और हमारी लेफ्ट रेंज क्या हो जाएगी, one two two, one two two और वन टू टू का मिड तो क्या आएगा हमारा, वन टू टू ही आएगा। तो अगेन हम इस वन टू टू को वन टू वन Palindrome में कन्वर्ट करेंगे, हम फर्स्ट हाफ को सेकंड हाफ में मिरर करेंगे, वन टू वन हमारा Palindrome बनेगा, ये हमारे आंसर में स्टोर हो जाएगा। अब हम लेफ्ट रेंज को वन टू थ्री एक आगे लेके जाएंगे, हमारी रेंज के बाहर चला गया, तो हमें नियरेस्ट Palindrome क्या मिला? वन टू वन। हमें नियरेस्ट Palindrome वन टू वन मिला। सेम काम हम वन टू थ्री के राइट साइड में Palindrome को फाइंड आउट करने के लिए कर सकते हैं। हमारी रेंज क्या बनेगी? वन टू फोर से टेन रेस्ट पावर एटीन यहाँ तक बनेगी। हम इसमें अपनी binarysearch लगा सकते हैं। जस्ट फॉर इजी पर्पस मैंने मैक्स रेंज को नाइन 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 ले लिया है। यहाँ पर हमारी एक्चुअल रेंज क्या रहेगी? टेन पावर एटीन मैंने कन्वीनियंस के लिए नाइन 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 ले लिया है। इन दोनों का मिड फाइंड आउट करेंगे। मिड हमारा आया फाइव सिक्सटी वन। ये हमारा Palindrome नहीं है तो हम इसको Palindrome बनाएंगे। फर्स्ट हाफ को सेकंड पर मिरर करके हमारा Palindrome क्या बनेगा? फाइव सिक्स फाइव। ये हमारा इससे बड़ा है। अब हमें क्योंकि राइट साइड में देखना है तो हमें चेक करना पड़ेगा कि जो हम Palindrome बना रहे हैं वो इससे बड़ा होना चाहिए, तभी राइट साइड का वो नियरेस्ट होगा। लेफ्ट साइड का नियरेस्ट तो हम ऑलरेडी फाइंड आउट कर चुके हैं। अब हमें राइट साइड का नियरेस्ट फाइंड आउट करना है। अगर ये इससे बड़ा है तो अपने आंसर में इसे स्टोर कर लेंगे और बेटर फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। बेटर फाइंड आउट किससे मिलेगा? हम अपनी राइट रेंज को 560 इस पर ले आएंगे, फिर इनका मिड फाइंड आउट करेंगे। हमारा मिड 342 आया। अगेन ये Palindrome नहीं है तो पहले इसको Palindrome बनाएंगे। हमारा Palindrome क्या बनेगा? 343 बनेगा। ये हमारा 123 इससे बड़ा है तो हमारे आंसर को अपडेट कर देंगे। फिर अगेन हमारी लेफ्ट रेंज क्या हो जाएगी? 341। फिर इसका मिड निकालेंगे एंड इसी प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे। तो लास्ट में हमें राइट साइड से भी नियरेस्ट Palindrome मिल जाएगा, जो हमें क्या मिलेगा? 131। फिर हमें एक लेफ्ट साइड से Palindrome मिल गया, राइट साइड से एक Palindrome मिल गया। दोनों के डिफरेंसेस को कंपेयर कर लेंगे और जो भी छोटा होगा उसे हम रिटर्न कर देंगे। अब इससे हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या आएगी? हमें Palindrome को चेक करना हो या फिर फर्स्ट हाफ को सेकंड पर मिरर करना हो, हमें एक सिंगल लूप लगेगा, यानी कि जितनी हमारी स्ट्रिंग की लेंथ होगी उतनी हमें Palindrome को बनाने या फिर चेक करने के लिए टाइम कॉम्प्लेक्सिटी लगेगी। इनटू में हम अब binarysearch लगा रहे हैं। हमारी रेंज क्या है? Ten raised power eighteen, log of ten raised power eighteen. हमारी मैक्सिमम लेंथ कितनी हो सकती है? एटीन, और हमारी log of ten raised power eighteen ये अप्रोक्सीमेटली होता है हमारा सिक्सटी। तो यानी कि ये वाली टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमें एक्सेप्टेबल होगी। तो इस प्रॉब्लम पर हम binarysearch लगा सकते हैं। बस binarysearch में हमारा ट्रिकी चीज़ क्या थी कि जो हमारा नंबर आएगा वो हो सकता है कि Palindrome ना हो, तो पहले हमें उसे Palindrome बनाना पड़ेगा। और क्योंकि Palindrome बना रहे हैं तो हमारा नंबर चेंज हो रहा है, तो हमें ये चेक करना पड़ेगा कि वो हमारे नंबर से कंपैरिजन में क्या है। अगर हम राइट साइड का ढूंढ रहे हैं तो उससे बड़ा होना चाहिए, लेफ्ट साइड में ढूंढ रहे हैं तो उससे छोटा होना चाहिए। अकॉर्डिंगली हम अपने आंसर को अपडेट कर देंगे। तो लास्ट में अगर हमारे स्टेप्स की बात करें तो हमें क्या करना है, जो भी हमें नंबर दिया है सबसे पहले उसका नियरेस्ट राइट साइड का फाइंड आउट करना है, फिर नियरेस्ट लेफ्ट साइड का फाइंड आउट करना है, फिर हमें दोनों का डिफरेंस लेना है। जैसे इसका टू आया, इसका एट आया, जिसका भी डिफरेंस छोटा हो हमें वो वाला इंटीजर रिटर्न कर देना है। और अगर हमारा मिड Palindrome नहीं है तो हम उसे Palindrome बना देंगे अपने फर्स्ट हाफ को मिरर करके। सबसे पहले जो हमारा स्ट्रिंग दिया था हम उसको लॉन्ग लॉन्ग उसमें कन्वर्ट कर सकते हैं।
स्ट्रिंग टू लॉन्ग लॉन्ग, इस एपीआई का यूज करके हमने इसे लॉन्ग लॉन्ग में कन्वर्ट कर दिया। फिर हमें क्या चाहिए था, इसके राइट साइड का Palindrome चाहिए था, इसके लेफ्ट साइड का Palindrome चाहिए था। उसके बाद हमारे पास जब दोनों आ जाएंगे तो हमें डिफरेंस लेना था, जिसका भी डिफरेंस मिनिमम होगा हम उसे रिटर्न कर देंगे। अगर हमारा टाई होगा तो हमें छोटे वाला जो लेफ्ट साइड का Palindrome होगा वो रिटर्न करना है। तो इसलिए हमने पहले ये कंडीशन लगा दी, लेफ्ट साइड का Palindrome का डिफरेंस राइट साइड के Palindrome के डिफरेंस से छोटा या इक्वल है तो लेफ्ट साइड का ही रिटर्न करो, अगर वो बड़ा है तो उस केस में ही राइट साइड का Palindrome रिटर्न करो। अब इन दोनों को हम कैसे करेंगे, हमारी binarysearch लगाकर। हमें राइट साइड का फाइंड आउट करना है, उसके लिए हमारी रेंज क्या बनेगी, नम प्लस वन से टेन पावर एटीन इतनी बनेगी। हम मिड फाइंड आउट करेंगे, मिड को Palindrome में कन्वर्ट करेंगे। इस फंक्शन को हम बाद में देखते हैं कि हम किसी भी नंबर को Palindrome में कन्वर्ट कैसे कर रहे हैं। बेसिकली फर्स्ट हाफ को सेकंड हाफ में मिरर करके करेंगे। हम यहाँ पर Palindrome में कन्वर्ट कर रहे हैं। फिर वो Palindrome हमारा रेंज में है, क्योंकि हम राइट साइड का ढूंढ रहे हैं तो हमारे नंबर से बड़ा होना चाहिए। अगर ऐसा है तो आंसर में उसे स्टोर कर लो और राइट साइड की रेंज को वन माइनस कर दो। हम राइट साइड में ढूंढ रहे थे। अब हमें मान लो यहाँ पर एक वैलिड नंबर मिल गया, हमने उसे आंसर में स्टोर कर लिया और फिर हमें क्योंकि नियरेस्ट चाहिए तो अपनी राइट साइड की बाउंड्री को एक माइनस कर देंगे, ताकि हमें अगर इससे बेटर Palindrome मिले तो हम उसे स्टोर कर लें, क्योंकि हमें नियरेस्ट राइट चाहिए तो राइट बाउंड्री को एक पीछे ले जाएंगे। अगर ये Palindrome हमारा नंबर से छोटा हो गया, मान लो हमें राइट साइड का ढूंढना था पर नंबर से छोटा आया, तो उस केस में हमें अपनी लेफ्ट बाउंड्री को आगे लेके जाना पड़ेगा कि इस करंट नंबर से तो हमें वैलिड Palindrome नहीं मिल रहा, अपनी लेफ्ट बाउंड्री को एक आगे ले जाओ। सेम काम हम नियरेस्ट लेफ्ट साइड में Palindrome के लिए करेंगे। बस इसमें हमारी रेंज क्या हो जाएगी, जीरो से लेकर नम माइनस वन। फिर हम मिड फाइंड आउट करेंगे, उसको Palindrome में कन्वर्ट करेंगे। इस बार हमारा Palindrome नंबर से छोटा होना चाहिए, अगर है तो अपने आंसर में स्टोर कर लेंगे और लेफ्ट बाउंड्री को एक आगे ले जाएंगे ताकि नियरेस्ट फाइंड आउट कर सके। अगर ये Palindrome नंबर से बड़ा है तो राइट बाउंड्री को एक पीछे ले जाओ। अब हम देख लेते हैं कि कन्वर्ट टू Palindrome, हम हमारे मिड को Palindrome में कन्वर्ट कैसे कर रहे हैं। उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले हमारे नंबर को स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर रहे हैं, फिर हमें हाफ, फर्स्ट हाफ के लिए लूप लगाना है और सेकंड हाफ के एलिमेंट को कॉपी बनाना है फर्स्ट हाफ की। बेसिकली हमें मिरर करना है, जो स्टार्टिंग पर होगा वो लास्ट में, जो उसके बाद होगा वो सेकंड लास्ट में, जो उसके बाद होगा वो थर्ड लास्ट में। एन माइनस वन ये हमारा लास्ट है, माइनस आई में हमारा एस ऑफ आई, इसको हम कॉपी कर दे रहे हैं। फर्स्ट हाफ को हम सेकंड हाफ में मिरर कर दे रहे हैं और लास्ट में हम उस स्ट्रिंग को लॉन्ग लॉन्ग में कन्वर्ट करके रिटर्न कर दे रहे हैं ताकि हम उसको कंपेयर कर सकें कि वो जो हमारा नंबर था उससे छोटा है या बड़ा है। तो सिंपली हमें इस प्रॉब्लम में लेफ्ट साइड का Palindrome, राइट साइड का Palindrome binarysearch की हेल्प से फाइंड आउट करना है, फिर उनका डिफरेंस लेकर जो भी मिनिमम हो उसे रिटर्न कर देना है। और हमारी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आएगी length of n into log of ten power eighteen. Thank you guys.